चीन में एक बार फिर से एक बिमारी फैल गई है आज ही एक खबर सामने आई कि चीन में जो बच्चे हैं वो बहुत तेजी से बिमार हो रहे हैं उनके अंदर जो लक्षण हैं वो कुछ-कुछ COVID जैसे आ रहे हैं या फिर निमोनिया जैसे आ रहे हैं, क्योंकि निमोनिया और COVID की जो लक्षण थे, वो जादातर सेम ही थे, ऐसे में बच्चों को सांस लेने में तकलीफ की वहाँ पर दिकत हो रही है, इसके साथ-साथ उनको खांसी और तेज बुखार भी हो रहा है, और ये निमोनिया के ही लक्षण हैं, साथ-साथ COVID की दोरांग भी हम सब जानते हैं कि इनी तरीके के लक्षणों का सामना हम सब ने किया था, तो ये एक बार फिर से चिंता का विशय पूरी दुनिया के लिए हो सकता है, क्योंकि COVID-19 आउटब्रेक किस तरीके से चीन से पूरी दुनिया में हुआ, ये सब ने देखा, सब ने जेला भी, लेकिन अब हम उससे क्योंकि उबर चुके हैं, इसलिए अब हम नहीं चाते, कोई भी नहीं चाता कि ये नई बिमारी एक बार फिर से चीन से निकल कर दुनिया तक फैले, तो ऐसे में WHO ने भी इसको लेकर अब अलर्ट जारी कर दिया ह इसके अलावा WHO ने चिंता भी जिताई है, जिस तरीके से ये निमोनिया ब्रेकडाउन वहाँ पर हुआ है, निमोनिया के लक्षर वहाँ के बच्चों के बीच में पाए जा रहे हैं, नौबत यहां तक आ गई है कि वहाँ के जो स्कूल्स हैं, उनको बंद तक करना पड़ा है, WHO ने इसको लेकर गाइडलाइन्स अलग से जारी कर दी हैं और रिपोर्ट्स भी उसकी ओड़ से मांगी गई हैं, इन तमाम बच्चों की जो वहाँ के हॉस्पिडल्स में एडमिट हैं, एमजनसी वाट्स खचा खच भरे हुए हैं चीन में, वहाँ से कई सारे वीडियो होता आ रहा है, और इसी के आधार पर WHO ने अब वहाँ पर अलर्ट जारी कर दिया है, निमोनिया जैसे कुछ ही ऐलक्षन वहाँ पाये जा रहे हैं, हालात यह हैं कि स्कूल्स बंद करने पड़े हैं और कुछ शिक्षक भी इससे संक्रमित हो गए हैं, और क्योंकि पूरी द दर फेला दिया है, लोग बहुत डरे हुए हैं, जो दो प्रमुक शहर हैं, वो हैं बीजिंग और लियाओनिग, यह दो शहर ऐसे हैं जहां पर सबसे ज़्यादा संख्या बच्चों की निकल कर सामने आ रहे हैं, जो आस्पतालियों में पहुँच रहे हैं, निमोनिया जैस चीज हैं वो निकल कर सामने आ रहे हैं, और बिमारी उपर निगरानी रखने वाली एक वेबसाइट है, प्रोमेड मेल, उसमें भी मेडिकल स्टाफ के हवाले से यह बताया गया था कि मरीजों को दो घंटे तक लाइन में लगातार इंतजार करना पड़ रहा है, चीन के अस आप किसी नई बिमारी का अंतजार बिलकुल भी नहीं करना चाहती, और इसी वज़ा से WHO ने भी आप यहाँ पर अलर्ट जारी कर दिया है, इस बिमारी को लेकर निमोनिया के जो तमाम सिम्टम्स चीन में बच्चों को देखने को मिल रहे हैं, इनको लेकर और साथ-साथ र रिपोर्ट भी आप चीन की और से यहाँ पर मांगी गई है